हेलो एवरीवन, चलो banknifty को देखते हैं, मार्केट कहाँ मोमेंटम कर सकता है, कौन से डायरेक्शन में ट्रेड कर सकते हैं, क्या क्या चीज़ें हो सकती है। सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात बताते तो कि थोड़ा सा हम डिटेल्स में एनालिसिस करेंगे। कल मैंने आपको वीडियो डाला था कि how to recover losses में, उसमें तो आपको आपको समझ में आया होगा कि कंसेप्ट में एक्चुअली जीतता कौन है और किस तरीके से जीतता है। सिंपल सिंपल सिस्टम को फॉलो करने से यहाँ पर पैसा बनता है, यहाँ पर ज़्यादा डिफिकल्ट चीज़ों को करने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। अब आप पूरी तरीके से समझ गए होंगे। लास्ट दिन के एनालिसिस पे हमने यहाँ पर मैंने आपको क्लियर मेंशन किया था कि मार्केट अगर यहाँ पर कहीं पर भी कुछ भी ओपन हो रहा है तो फिर हम ट्रेड करने से अवॉइड करेंगे थोड़ा बहुत। लेकिन मार्केट क्या हुआ, ओपन थोड़ा सा गैप अप हुआ और किया तो उसने वही है। और यहाँ पर एक जाकर आपको मैंने एक लाइन बोला था, आपको याद होगा, यहाँ पर मैं आपको बार बार बोल रहा था कि मार्केट कंटिन्यूसली पैसा दे रहा है, चार पांच दिन से मार्केट अनलिमिटेड पैसा दे रहा है, तो आज के दिन पे पैसा नहीं भी देता है मार्केट तो मार्केट से फाइट करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि मार्केट जितना ज़्यादा आपको पैसा दे रहा है वो एक ही दिन में अगर आप पूरा पूरा लॉस कर दो इस दिन पे, तो इस कितने लोगों ने इस तरीके से ट्रेड किया और इस कितने लोगों ने यही सेम चीज़ें फॉलो किया है, मुझे आप कमेंट करके बता सकते हो। क्योंकि जितना मैंने आपको बोला कि पिछले चार पाँच दिन अगर हो गया, अगर देखोगे तो कंटिन्यूसली तो हर दिन एक ट्रेंड का पैसा हमें मिलते जा रहा है। यहाँ पर भी हमने सेलिंग किया था, ये पैसा मिला, फिर सेलिंग फिर पैसा मिला, फिर यहाँ पर टॉप के आसपास आसपास सेलिंग किया था, फिर यहाँ पर पैसा मिला। तो एवरीडे कहीं ना कहीं मार्केट पैसा देने की कोशिश कर रहा है, तो ईच एंड एवरीडे पे मार्केट पैसा देने की कोई जरूरत नहीं। कभी कभी मार्केट लेने का भी मूड में होगा तो इस टाइप का मूड आएगा और वहां पर आप पैसे लूज करोगे। एंड होप आपने यहाँ पर पैसे लूज नहीं किए होंगे। कितने लोगों ने पैसे लूज नहीं किए, खुद को रिस्क को मैनेज करके वो वेट करेंगे। कितने लोगों ने ज्यादातर लॉसेस किए वो मुझे कमेंट करके जरूर बताना। ये पेजेस पे ज़्यादातर मार्केट कुछ भी मोमेंटम नहीं करेगा, ये प्लान में कहीं ना कहीं था। मॉर्निंग में यहाँ पर मैंने आपको अपडेट किया था, मैंने भी एक दो ट्रेड यहाँ पर किए थे, लेकिन I think मैंने भी चार ट्रेड कुछ किए थे यहाँ पर, लेकिन मैंने रिस्क को बहुत अच्छे से मैनेज करके रखा था क्योंकि मैं ओवर लॉस देना नहीं चाहता था। मैं आपको दिखा दूं, एट द एंड में मैंने दिन जो क्लोज किया था वो सत्रह सौ रुपीज के लॉस के आसपास क्लोज किया था। मतलब आप सोच के देखिए कि कितना कट टू कट मैंने लॉसेस में कंट्रोल किया था। ये जगह के आसपास मुझे कहीं ना कहीं दिख रहा था कि यार जब मार्केट यहाँ से निकला ना, तो ये जगह पर मुझे दिख रहा था कि मार्केट एक अच्छा मोमेंटम कर सकता है। मैंने एग्जैक्टली ये बॉटम के आसपास आसपास, मतलब ये टॉप ये कैंडल के नीचे मैंने बाइंग किया था और मेरा ये यहाँ पर मानना चल रहा था कि मार्केट यहाँ से एक अपसाइड बड़ा मोमेंटम करेगा और यहाँ से अपसाइड एक मोमेंटम कर सकता है। लेकिन हुआ क्या इस जगह पर, आपको पता होगा मैंने Telegram ब्रॉडकास्ट सॉरी Instagram के ब्रॉडकास्ट पे एक मैसेज डाला है। देखो यहाँ पर मैंने दो चार्ट आपको इस टाइप के पोस्ट किए थे और इसके अंदर यहाँ पर एक एचडीएफसी बैंक का चार्ट था, एचडीएफसी, और यहाँ पर एक आईसीआईसीआई बैंक का चार्ट था। मैंने एक जगह पर यहाँ पर लिखा था अब्बा लिखा था, यहाँ पर आपको याद होगा, देख लेना ओपन करके। यहाँ पर मैंने अब्बा लिखा था, यहाँ पर लिखा था और यहाँ पर मैंने लिखा था अम्मी लिखा था। यहाँ पर मैंने ऐसा क्यों लिखा था, क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा था, जो एचडीएफसी बैंक है, मैं मानता था कि एचडीएफसी में, एचडीएफसी बैंक का मैं ज्यादातर बोलता हूँ कि ये गॉड फादर है हमारे लिए। अगर ये ये मान नहीं रहा था भाई कहीं पर भी जाने के लिए, तो इसके लिए मैंने Telegram पे डालना चाहता था, लेकिन क्या पता यार आपको अच्छा ना लगे, बुरा लगे, इसकी वजह से फिर मैंने डिलीट कर दिया वहां से। मैंने डाला भी था लेकिन डिलीट कर दिया। एचडीएफसी बैंक को मैं देख रहा था कि करेगा, लेकिन अब्बा माने नहीं। मैंने मेरे जो स्टूडेंट है उनको पता होगा, मैंने एक छोटा सा मीम उनके साथ शेयर किया था टेलीग्रुप में कि अब्बा नहीं मान रहे, अब्बा नहीं मानेंगे, जो थ्री इडियट का डायलॉग है ना, अब्बा नहीं मानेंगे, तो वही उसी वजह से तो इसकी वजह से यहाँ पर एक स्टॉप लॉस हिट कर गया। स्टॉप लॉस हिट करने के बाद मैंने क्विक एक रिवर्सल का भी ट्रेड लिया इसी कैंडल के नीचे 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 जैसे ही मार्केट यहाँ पर क्विक आया फटाफट से डिसीजन लिया। यहाँ पर पहले बाय किया, मार्केट ऊपर चला गया, फिर क्विक नीचे आया, फिर स्टॉप लॉस हिट हुआ, फिर मैंने रिवर्स ट्रेड करके यहाँ पर पुट्स बाय करना शुरू किया और फिर मार्केट जब नीचे आया तो मैंने ये जगह के आसपास आसपास कहीं ना कहीं प्रॉफिट बुक करना वापस से शुरू कर दिया। क्योंकि क्या था यहाँ पर कोई ज्यादा रुकने का मजा नहीं था, कोई मतलब ही नहीं था। ज्यादातर मेरा प्लान चल रहा था कहीं ना कहीं मार्केट अगर ऊपर के साइड में नहीं जा रहा है तो ज्यादातर केसेस में लोग क्या करते हैं कि यहाँ पर भी बाय कर लेते हैं, जब मार्केट अगर ऊपर नहीं गया, एक मिनट ये चलाओ वापस, मतलब एक बार यहाँ पर ट्रेड कर लेते हैं, अगर ये ऊपर नहीं गया तो फिर नीचे भी ट्रेड करेंगे, लेकिन फिर नीचे से भी स्टॉप लॉस होगा। ऐसे तरीके से नहीं होता है, कुछ चीजों को ऑब्जर्व करना पड़ता है। बहुत सी चीजें आपको एडवांस पता होनी चाहिए कि मार्केट कब मोमेंटम करेगा, कब ब्रेकआउट फेल करता है, सारी चीजें आपके पास पता होनी चाहिए। अभी फिलहाल के लिए अगर आप banknifty देखते हो तो banknifty ने क्लोजिंग किया, बहुत अच्छी क्लोजिंग की है इसने, 43,300 के पास आसपास क्लोजिंग किया है। एक्चुअली क्लोजिंग अगर चार्ट पे देखोगे तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता है, तो इससे ज्यादा कोई फर्क नहीं, क्योंकि चार्ट मुझे जिस तरीके से दिख रहा है उससे अगर बीस तीस रुपए ऊपर नीचे भी क्लोज करेगा तो ज्यादा कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। अभी मार्केट का ओपनिंग बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। ओपनिंग क्या हो जाता है, ओपनिंग कहां पर करेगा मार्केट, ये देखना ज्यादा जरूरी हो जाता है। तो देखते हैं मार्केट ओपनिंग कहां करता है। अभी जो है यहाँ पर एक जोन दिख रहा है, ये जोन कुछ ज्यादा बड़ा नहीं है, एक बहुत नैरो रेंज में मार्केट ट्रेड कर रहा था, क्योंकि ऊपर के साइड में देखा जाए तो 43,400 का एक लेवल था और यहाँ पर एक 300, मतलब 100 पॉइंट के अंदर अंदर ही मार्केट मोमेंटम कर रहा है। ऑब्वियसली बात है, आपका ऑप्शन के प्रीमियम ज्यादातर बड़े नहीं होंगे, आप लॉसेस ही कर रहे होंगे इस केसेस में। आप हमेशा याद रखो, हमेशा प्लान एक बना के रखो कि अगर आपको जो चीजें दिख रही है वो चार्ट पे अगर अप्लाई कर रही हो तो मार्केट काम करेगा, नहीं कर रही है तो आपका लॉस भी होने वाला है, इसके लिए पहले से प्लान में रहना चाहिए। अभी मार्केट एक रेंज में है, इसी रेंज में है, ये देखो ये 43,000 से लेकर 43,300 के रेंज में आसपास आसपास ट्रेड कर रहा है। अगर मुझे अभी जाकर कल मार्केट को ट्रेड करना है, मार्केट को ओपन होना पड़ेगा 43,350 के आसपास आसपास अगर मार्केट ओपन हो जाता है तो मेरे लिए एक थोड़ा सा अच्छा ट्रेड बन जाएगा। अब अब कुछ चीजें इंपॉर्टेंट है मैं आपको बता देता हूँ। कल प्रीमियम ग्रुप में मैंने सो, देखो पहली तो बात प्रीमियम ग्रुप लोग भूल जाओ, क्योंकि मेरे नाम से बहुत सारे लोगों ने प्रीमियम ग्रुप बना के रखे, उन सारी चीजों से थोड़ा सा आपको दूर रहना पड़ेगा। दूसरी बात कि अगर मैं आपको चीजें कुछ समझा रहा हूँ कि 43,350 के आसपास ओपन होने वाला है, तो प्रीमियम ग्रुप मैंने कल मेरे स्टूडेंट्स को पहले यहाँ पर ये लेवल मेंशन करके दिया था, ये ऊपर का सारा जोन, यहाँ पर मार्केट को सबसे ज्यादा पेन कल होने वाले हैं और इस जोन पे हमें पेन होंगे। पेन होगा का मतलब क्या है, लॉसेस तो होने ही वाले, पेन तो तभी होता है ना जब लॉसेस होंगे। ये रीजन मैंने उनको मॉर्निंग में डाल के रखा था, इसीलिए लॉसेस को कम कर दो, लॉसेस को पहले कट करने के लिए उनके साथ मैंने मेंशन करके रखा था और इसी वजह से उनके ज्यादा तो लॉसेस हुए नहीं और इसी रीजन की वजह से मेरा भी सत्रह सौ रुपीज का लॉस हुआ है, जो कि रिस्क में बहुत ज्यादा हाई रखता हूं, लेकिन फिर भी ओनली सत्रह सौ रुपीज का लॉस हुआ है। ये इसीलिए मैंने मिनिमम रखा था क्योंकि मुझे पता था कि कहीं ना कहीं मार्केट दिख रहा था एंड स्टूडेंट्स तो ऑलरेडी पता है, वो तो बोल ही सकते कि मैंने मैसेज कितने बजे डाला था उनके लिए, नौ बजकर नौ मिनट के आसपास मैंने मैसेज डाला था। तो अभी फिलहाल के लिए अगर आप सत्रह सौ रुपीज के आसपास आसपास का लॉस देखने के बाद अभी मैं जहां पर जो प्ले करने वाला हूं वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा बड़ा प्ले कर सकता हूँ। लाइक that जो मेरी रेंज है 43,400 से लेकर 43,300 की एक मेरी रेंज बनी है, इसी रेंज के अंदर अंदर मार्केट को थोड़ा सा ऊपर के लेवल पे ओपन होना पड़ेगा, थोड़ा सा ऊपर लेवल के, मतलब का 43,350 थ्री फिफ्टी, थ्री सिक्सटी, ये सारे लेवल के पास अगर banknifty ओपन हो रहा है तो मेरे लिए थोड़ा सा इजी ट्रेड बन सकता है, क्योंकि क्या करेगा मार्केट अगर यहाँ पर कहीं पर भी ओपन हो रहा है, एक मिनट में थोड़ा सा हटा देता हूँ, यहाँ पर अगर मार्केट कहीं पर भी यहाँ पर ओपन हो रहा है तो पहली बस वेट करना है, पहली कैंडल यहाँ पर किसी भी एंगल पर रेड कैंडल नहीं बननी चाहिए। अगर पहली कैंडल यहाँ पर रेड बन जाती है, चलो मैं मानता हूं कि रेड बन भी जाती है, लेकिन मैं प्लान किस तरीके से कर रहा हूं दिखा दूं। देखो एक कैंडल यहाँ पर रेड बन भी जाती है, कोई एक रेड कैंडल बन जाए, अगर फिर मार्केट यहाँ पर आ जाए और फिर दूसरी कैंडल के साथ साथ ही मार्केट फिर यहाँ पर एक ग्रीन कैंडल भी बना दे, तो मेरे लिए थोड़ा सा ईजी हो जाएगा ट्रेड करने के लिए। देखते हैं मैं किस तरीके से प्लान बनाता हूं। अगर ऐसा कुछ बन जाता है तो सिंपल सा प्लान है मेरे लिए, मेरे लिए कोई ज्यादा चीजें देखने की जरूरत नहीं है। बस मार्केट अगर वापस इस लेवल को हाई को क्रॉस कर जाता है, लाइक that 43,400 का लेवल अगर क्रॉस कर जाता है, तो मेरे लिए अभी जो मार्केट के पास जो इंपॉर्टेंट लेवल ऊपर दिख रहा है ना आपको राउंड नंबर 43,500 का, ये लेवल मेरे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ज्यादा मेरे लिए मैटर नहीं करता। मार्केट सीधे सीधे कहीं ना कहीं ट्राई करेगा कि 43,400 के आसपास जाने की कोशिश कर सकता है। इट इज हाईली पॉसिबिलिटीज मुझे दिख रहा है। 43,700 का एक इंपॉर्टेंट लेवल है, मार्केट वहां तक इजीली पहुंच सकता है, इजीली जा सकता है, क्योंकि 500 लेवल को मैं ज्यादा अभी रिस्पेक्ट, ज्यादा मतलब मैं ज्यादा इतना वैल्यू नहीं दे रहा हूं इस चीजों पे, क्योंकि मार्केट ऑलरेडी कहीं ना कहीं वो चीजें मुझे पहले ही दिखा चुका है। दैट्स वाई अभी मेरे लिए ये ज्यादा लेवल मैटर नहीं करता। मेरे लिए जो अभी लेवल मैटर करता है तो 43,700 का लेवल मैटर करता है। अगर मार्केट 43,400 को ऊपर के लेवल पे क्रॉस कर रहा है तो मेरे लिए 300 पॉइंट का यहाँ पर एक 300 पॉइंट का एक जोन है, वो मेरे लिए ओपन हो सकता है। लेकिन एक बात याद रखो, ऊपर का जो सारा लेवल है 43,000 से लेकर 400 से लेकर जो 700 का एक जो सारा इंपॉर्टेंट लेवल है वो सारा एक सबसे ज्यादा पेनफुल होने वाला है। अगर मार्केट यहाँ के फ्लो के साथ यहाँ से निकल जाता है तो 700 को भी इजीली टच कर सकते हैं, it is highly possibilities. लेकिन अगर ऐसा ना होते हुए मार्केट यहाँ से ऊपर भी चला जाए और फिर यहाँ से फेल करके नीचे आ जाता है तो मैं यहाँ पर एक बार लॉस बुक करना पसंद करूंगा और इसके बाद मैं ज्यादा मार्केट को टच करने के लिए नहीं प्लान करूंगा। मैं यहाँ पर इस फेजेस में बाय करने के लिए अग्रेसिव रेडी हूं, मैं सेलिंग करने के लिए अग्रेसिव रेडी नहीं रहने वाला हूं किसी भी एंगल पे। सेलिंग के लिए अग्रेसिव मैं तभी रहने वाला हूं जब मार्केट किसी भी हालत में 43,200 के नीचे नीचे प्रॉपर अगर मार्केट सस्टेन कर जाता है तभी मेरा प्लान होने वाला है कि इसके नीचे मैं कुछ एग्रेसिव सेलिंग करना स्टार्ट करूं, एग्रेसिव थोड़ा सा बन जाऊं। अब बोलोगे 300 लेवल से 100 पॉइंट की तो बात कर रहे हो, लेकिन 100 पॉइंट भी मेरे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है। इसके नीचे अगर एग्रेसिवली मार्केट ट्रेड करता है तभी मैं कुछ प्लान करूंगा, अदरवाइज मेरा कोई ज्यादा बड़ा प्लान नहीं होने वाला सेलिंग के लिए। मेरा धीरे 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 मार्केट का जो सेंटिमेंट है वो धीरे धीरे स्लो एंड स्टेडी पॉजिटिव होते जा रहा है। आपको याद होगा आज का दिन अगर आप देखते हो, आज का दिन संडे है, आज का दिन संडे और लास्ट संडे पे मैंने आपको ये जो लास्ट संडे था, इस संडे पे मैंने आपको एक चीज क्लियरली समझा के रखा था कि मार्केट कहीं पर भी नहीं जाने वाला है, मार्केट इसी रेंज के अंदर रहेगा पूरे हफ्ते का। मैंने एनालिसिस आपको पहले ही दिया था एंड होप आपको ये पता भी होगा। मैं एक बार आपको चार्ट ओपन करके दिखा देता हूँ। बहुत से लोग उसको बिलीव नहीं कर पाते हैं, पहले वो बिलीव नहीं कर पाते, पहले बोलते क्या ये भविष्यवाणी दे रहा है, क्या इसको पता है, क्या चीजें कर रहा है, पहले लोग ऐसे ही बोलते रहते। लेकिन जब उनको तब पता चल जाता है, जब ये मार्केट हो जाता है, तब ये समझ पाते कि मैंने क्या चीजें समझा के रखी थी। मैंने क्लियर क्लियर आपको बता के रखा है, क्लियर क्लियर चीजें समझा के रखी है कि मार्केट इसी रेंज में रह सकता है पूरे वीक के लिए।
एक बार पिछला अगर वीडियो आपको नहीं लगता है कि मैंने नहीं बताया या फिर आप बिलीव नहीं कर पा रहे हो, जाओ पिछले संडे का ओपन वीडियो कीजिए, मतलब मंडे एनालिसिस का जो वीडियो डेट ढूंढो और जाओ और देखो, और उस डेट पे जाकर देखना। मैंने क्लियरली आपको मेंशन कर दिया था कि मार्केट एक वीक के लिए इसी रेंज के अंदर रहेगा और कुछ ज्यादा करने नहीं वाला। एट द एंड में मार्केट का जो वीक है वो इसी के अंदर चला गया। इसको बोलते हैं मार्केट का लर्निंग करना। अगर आप मार्केट का इस तरीके से मार्केट को समझ पाते हो, इस तरीके से समझ पाते हो, पैसा कहीं पर भी नहीं जाएगा। मैं हर दिन आपको बताता हूं, मैं सेलिंग करने के मूड में हूं, मार्केट सेलिंग में आता है तो आपका लॉस होगा ही नहीं बाय करके। अगर मैं आपको बोल रहा हूं आज मैं बाय करने के लिए इंटरेस्टेड हूं तो आपका लॉस होगा ही नहीं अगर आप गलती से अपोजिट डायरेक्शन में नहीं जा रहे हो तो। तो हमेशा याद रखो, अगर आपको इस टाइप का अंडरस्टैंडिंग सीखना है, इस टाइप का लर्निंग सीखना है, तो आप हमारे साथ ज्वाइन कर सकते हो। ये सारी चीजें आपको सिखाई जाती है with the analysis, with the chart only. हर एक चीज सिखाई जाती है, बस आपको कुछ भी नहीं करना है। थ्री मंथ अगर आप प्रॉपर प्रैक्टिस करते हो, प्रॉपर प्रैक्टिस की बात करो, देखो अगर मैं सौ लोगों को ट्रेनिंग देता हूं ना, मैं आपको रियलिटी बता रहा हूं ये। अब सौ लोगों को मैं अगर सौ पर्सन को अगर मैं ट्रेनिंग दे रहा हूं ना, तो एक बात हमेशा याद रखना, मैं कितना भी जी जान लगाऊं, मैं कितनी भी कोशिश करूं, इसमें से मैं ज्यादा से ज्यादा अट्ठानवे परसेंट लोगों को ही प्रॉपर सिखा सकता हूं। दो परसेंट लोगों का अगर माइंडसेट ही खराब है तो मैं उनको जी जान भी लगाऊं तो भी ये नहीं सीख पाएंगे, तो भी ये खुश कभी नहीं हो पाएंगे, क्योंकि ये बिलीव ही नहीं करते। मैंने एक स्क्रीनशॉट भी दो दिन पहले शेयर किया था, उसमें भी बताया था कि कुछ मेरे स्टूडेंट्स है वो उनको तो ऐसा लगने लगता है सर इतना ज्यादा सिंपल है कि मार्केट तो वही कर रहा है जो आप बता रहे हो, उसमें कोई है ही नहीं डाउट लेने वाली बात, लेकिन बस ये दिक्कत है कि हम उसको बिलीव नहीं कर पा रहे, सर इतना सिंपल कैसे हो सकता है। देखो बिलीव करने की कोई जरूरत नहीं, चार्ट को फॉलो कीजिए। मैं चार्ट ही सिखाता हूँ, इससे ज्यादा मैं क्या ही सिखाता हूँ, चार्ट को सिखाता हूँ। तो आप पूरी तरीके से समझ गए होंगे। एक बार चलो निफ्टी को देख लेते हैं, निफ्टी कैसे ट्रेड कर सकते हैं, हम क्या चीजों को प्लान बना सकते हैं। अगर मैं आपको निफ्टी की बात बताऊं, निफ्टी भी सेम उसी तरीके से रिएक्शन दिया जिस तरीके से हमने प्लान बनाया था। ये होता है अंडरस्टैंडिंग ऑफ द मार्केट, और इस तरीके से अगर आप लर्निंग करते हो तो पैसा बनाने से तो छोड़ो, आपको दुनिया में कोई भी कभी भी हरा नहीं सकता। मार्केट में कोई भी आपको पैसा बनाने से रोक नहीं सकता अगर आप इस टाइप का लर्निंग मेरे साथ, हमारे साथ करते हो तो। आप किसी के साथ भी लर्निंग करो, कोई दिक्कत नहीं, बस रियलिटी को चीजों को समझने की कोशिश करो। सेम यहाँ पर भी चार्ट बनता है, निफ्टी का भी सेम चार्ट बन जाता है, निफ्टी भी सेम रेंज में खड़ा रहता है, क्योंकि banknifty और निफ्टी दोनों में एक ही जगह के आसपास आसपास ट्रेड कर रहे थे और जिस तरीके से प्लान बनाया था उसी तरीके से वर्कआउट कर रहे हैं। अब भी अगर मैं यहाँ पर अगर वॉच आउट करूँ, ये पूरी लाइन को यहाँ पर वॉच आउट करूँ, तो सेम चीजें यहाँ पर फॉलोअप होने वाली है। 19,300 का एक इंपॉर्टेंट लेवल है मेरे लिए निफ्टी के पास, और banknifty यहाँ पर क्लोजिंग हो चुका है 19,260 220 के आसपास आसपास क्लोज हो चुका है। मतलब ये भी कहीं ना कहीं 100 पॉइंट के आसपास, मतलब ये थोड़ा सा ज्यादा कम रेंज में रहा था, 60-70 पॉइंट के आसपास के रेंज में कंटिन्यूसली होल्ड किया। निफ्टी को किसी भी एंगल में थोड़ा सा थोड़ा सा गैप अप ओपन होना चाहिए, लाइटली गैप अप छोड़ दीजिए, गैप अप नहीं है, लाइक यहाँ पर नहीं, यहाँ पर अगर ओपन हो जाता है तो मेरे लिए थोड़ा सा ईजी हो जाएगा। अगर मार्केट यहाँ से यहाँ से अगर ओपन होकर ऊपर जा रहा है, मैं थोड़ा सा वेट करो, वेट करो, वेट एंड वॉच करो, मार्केट को रुकने दो, थोड़ा सा टाइम पास करने दो, आधा एक घंटा यहाँ पर रुकने दो। अगर फिर निकल जाता है तो बड़े मोमेंटम के लिए प्लान बना सकते हैं, क्योंकि एक वीक के लिए जो प्लान था मार्केट उसी रेंज के अंदर टाइम पास कर चुका है। तो अभी थोड़ा सा हमारे लिए पॉजिटिव न्यूज़ बनना शुरू हो जाएगा। न्यूज का मतलब न्यूज़, वो न्यूज़ वाली चैनल वाले नहीं, न्यूज़ का मतलब है कि बायर्स थोड़ा सा अच्छा मोमेंटम लेके चले जाएंगे तो खुशी मिलेगी, अच्छी मिलेगी कि बायर्स मार्केट में आ सकते हैं। लेकिन अभी तक डिसीजन नहीं मिला है, मार्केट बंद तो रहा है बाइंग साइड के लिए, लेकिन डिसीजन अभी तक नहीं आया और वो डिसीजन अभी भी बनना थोड़ा सा शुरू हो रहा है। लेट्स देखते हैं मार्केट किस तरीके से मोमेंटम कर सकता है, क्या क्या चीजें कर सकते हैं। अगर आप मेरे साथ ज्वाइन नहीं हो Telegram पे, Instagram के ब्रॉडकास्ट पे, हर जगह पर अगर आप नहीं ज्वाइन हो मेरे साथ तो ज्वाइन कर लीजिए। एप्लीकेशन का लिंक भी बायो में दिया गया है, एप्लीकेशन को भी डाउनलोड करते रहिए, क्योंकि अगर कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट होता तो मैं वहां से पुश नोटिफिकेशन के साथ आपके साथ शेयर कर सकता हूं। आपको डायरेक्टली पुश नोटिफिकेशन चले जाएगा आपके पास और आपके स्क्रीन पर डायरेक्टली कुछ अगर ऑफर, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज, इंपॉर्टेंट कुछ चार्ट अपडेट, वो सारी चीजें मैं आपके साथ शेयर कर सकता हूं। तो प्लीज चार्ट के साथ एप्लीकेशन पे भी अपडेटेड रहिए। मैं मिलता हूं आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एवरीवन, टेक केयर।